आप देजा चेंज हो जाता है यहां तक कि वो फॉरिनर भी बन जाता है इसके साथ साथ उसकी आवाज और उसकी आई साइड भी तब्दिल हो जाती है इट्समीन उसे जो भी बोडिंग मिलती थी उसकी बोडिंग के पार्ट्स एज के अकॉर्डिंग बन जाते थी और उसके बाद खुद ही फरनीचर तयार भी करता था जिन हालात से वो गुजर रहा था अब वो उसका आदी हो जुका था क्योंकि वो नहीं जानता था कि वो नॉर्मल हालत में कैसे आएगा वो अपने सारे काम आउनलाइन भी करता था असल में फरनीचर डिजाइनिंग के इलावा जो बाकी के मामलात थे जिसमें कस्ट्रमर डीलिंग शामिल है वो इस तरह के मामलात को देखता था एक दिन सैंग जिनके घर आता है और उसी कहता है कि आज तुम एक हैंडसम इंसान बने हुए हो और चलो हम आउटिंग के लिए बाहर चलते हैं वो दोनों एक लब में जाते हैं और वहां पर बहुत इंजुआई करते हैं जिन एक लड़की के साथ सो रहा होता है और जब उसकी आँख कुलती है तो गो देखता है कि वो एक बुड़ा शक्स बन गया कोई अच्छा लगा और ना ही कुभी उसने किसी से प्यार किया और इस बॉड़ी चेंजिंग के स्टार्टिंग आज से तक्रीबं 12 साल पहले हुए थी जब जिन 18 साल का था फिर उसके पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है कि जब वो सोकर उड़ता है वो खुद को मिरर में देखता है तब वो एक अजीव इन्सान बन चुका होता है जिसे देखकर वो काफी डर भी जाता है फिर वो अपनी मजज के पास जाकर ये सब बताता है और वो सुनकर काफी ह्रान हो जाती ले Sono की लगोघ ? मगों टी जिन लोगं की तरह एक नोर्मल लाइफ नहीं गुजा सेंग को खाना आफर करती है सेंग समझता है कि शायद यह जिन की मदर है लेकिन फोरण वहाँ पर जिन की असल मदर आ जाती है तब उसे पता जलता है कि वो कोई और नहीं बलके जिन है वो काफी हैरान हो जाता है और उसे यकीन नहीं आता कि यह सब कुछ क्या हो रहा है पिर वो रियालिटी जानने के लिए जिन के बारे में कुछ सवाल उस लेडी से पूछता है ऐसी बाते पूछता है जो सिरफ जिन को ही पता थी जिस पर वो लेडी सारे क्वेस्टन के आंसर बिल्कुल ठीक देती है जिसे देखकर सैंग काफी हैरान हो जाता है और उस पर हसना शु है और तुम एक लड़के थे जो कि आज एक लड़की बने हो तो क्या तुम लड़की की बॉड़ी में मेरी क्लोज आ सकती हो ये सुनकर जिन बिल्कुल ऑपोजिट आंसर देता है वो से कहता है कि तुम खुद पर कंट्रोल करो अगले दिन वो दोनों फिर मिलते हैं और कंपनी का नाम वो ALX चूस करते हैं उसी वक्त वो लोग ये भी डिसाइड कर लेते हैं कि जिन फरनीचर के डिजाइन बनाएगा और सेंग लोगों को हायर करकी उन्हें सेल आउट करेगा पहले जिन सिरफ फरनीचर मेकर होता है लेकिन अब वो फरनीचर मेकर और सप्लायर दोनों बन जाता है फिर एक दिन जिन फरनीचर शौप पर जाता है और वहां पर वो कुछ नोप देख रहा होता है इसी दुरान एक सो नाम की लड़की उसे देख रही होती है वो लड़की सो उसे शौप की वरकर होती है वो जिन से पूछती है कि तुम्हीं क्या चाहिए जिस पर वो कहता है कि मुझे एक ऐसी चेर चाहिए जिस पर बैट कर मुझे ऐसा फिल हो कि मैं गोड़े पर सवार हूँ ये सुनकर वो उसे ALX नाम की एक वेबसाइट दिखाती है और कहती है कि यहां तुम्हें सब कुछ बेस्ट मिल जाएगा जिसका मतलब ये होता है कि वो जिन को उसे की बनाई हुई वेबसाइट सजेस्ट करती है जिन उससे पूछता है कि क्या ये बात अलाओ है कि किसी दूसरे के समान की तारिफ करना और फ्री में अड़टाइसमेंट करना ये सुनकर सू हसने लगती है जिन के पास सूकी शॉप के बहुत सारी विजिटिंग कार जमा हो जाते हैं और वो अलग-अलग कस्टमर बनके वहाँ पर जाता है एक दिन जब एक हैंसम लड़का बना होता है तब वो सूकी शॉप पर जाकर कुछ पर्चेजिंग करता है और किसी ना किसी तरहां वो सूक और डिनर पर जाने के लिए आफर परता है लेकिन इसके लिए वो मना कर देती है जिस पर जिन उसे कहता है कि ये क्वेस्टन पूशने के लिए उसने बहुत प्रैप्टिस की है और जिन की sincerity nature को देख कर वो हाँ कर देती है लेकिन जिन restaurant से खाना purchase करके सू को अपनी furniture बनाने वाली जगा पर लेकर जाता है लेकिन वो वहाँ जाने से इंकार कर देती है जिन उसे कहता है कि ये लो मेरा secretary number मैं कोई गलत इंसान नहीं हूँ लेकिन इसके बाद भी अगर तुमें कुछ भी गलत लगे तो तुम इसकी complaint भी कर सकती हो फिर वो दुनों वहाँ पर चले जाते हैं और वहाँ पहुँचकर सू समझ आते हैं कि ये ALX factory है क्योंकि वहाँ के लोग ALX furniture को बहुत लाइक करते थी वो दुनों डिनर करते हैं और उसकी बाद जिन सूको उसके घर पर ड्रॉप कराता है फिर वो अगले दिन दुबारा मिलने का प्लैन बनाते हैं लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये थी कि अगर जिन सो गया तो वो बदल जाएगा जिसको देखकर वो हर घंटे का अलाम लगाता है जिससे के उसे नीन ना आई और साथ ही वो खुद को दूसरे कामों में बीजी करने की कोशिश करता है यह उसका दिल बहला रहे अगले दिन वो दुनों मिलते हैं और बहुत ज़दा इंजॉय करते हैं सो उसे पुछती है कि तुम ALX में क्या काम करते हो तो वो कहता है मैं फरनेचर डिजाइनर हूँ तब ही सैंग भी वहाँ पर आ जाता है और वो दोनों उसे देखकर छुप जाते हैं इसके बाद सो और सैंग अपने अपने घर चले जाते हैं तब वो बस में ही सो जाता है जब बस अपने स्टेशन पर उतरती है तब उसकी आँख खुलती है और वो नौटिस करता है कि अब वो एक मिडल एड इंसान बन चुका स्टेशन पर पहुँचकर वो देखता है कि सो उसका वेट कर रही है वो जिन को काफी कॉल्स करती है लेकिन वो रिसीव नहीं करता है और उसे एक सोरी का मैसेज ड्रॉप करता है यहाँ पर जिन समझ जाता है कि उसकी ब्यूटिफुल लाइफ की एंडिंग हो चुकी सो का रिप्लाई आता है वो कहती है कि तुम कहां हूँ मैंने तुम्हारा बस टैंड पर बहुत वेथ हिया जिन डिसाइड करता है कि वो सू को ऐसे ही बगयर बताए नहीं छोड़ देगा बल्कि वो सारे वियालिटी उसे बता देगा अगले दिन जिन एक लड़की बना होता है कि वो एक लड़का है और जब वो सू कर उड़ता है तब उसका जैंडर चेंज हो चुका होता है और इतने दिन से ही वो जिसके साथ घूम पिर रही है वो कोई ओर नहीं बलकि वोही जिन है सू को इस बात पर बिलीफ नहीं होता और वो वहाँसे चली जाती है काफी दिन गुजर जाने के बात भी सू जिन को नहीं भूल रही थी वो हर वक्त उसे के बारे में सोचती रहती है और फिर एक दिन वो उसकी फैक्टरी में उसे मिलने जाती है तब जिन एक जैपनिस लेडी बना होता है और वो सू को अंदर आने को कहता है सोच से पुछती है कि क्या तुम वाके ही मुझे लाइक करते हो अगर हाँ तो तुम ही मेरी एक बात माननी पड़े की और वो ये है कि मैं तुम्हारे साथ सोना चाहती हूँ और तुमें अपनी आंखों से चेंज होता देखना चाहती हूँ सोच से पुछती है कि ये सब कुछ कब से हो रहा है तब जिन उसके सामने अपनी सारी कहाने एक्स्प्लेंटिन कर देता है और इसी दुरान सोच को जिन की S.L.A. जोके 29 थी पता चल जाती है और सेम एज सोच की भी थी ये पिर सूस से पुछती है कि तुमने मुझे है चूस क्यों किया जिन उसे बताता है कि मैंने अपने इस केंडिशन को अक्सेप्ट कर लिया था और इन सबका आदी भी हो चुका था लेकिन तुमें देखने के बाद मैं खुद पर कंट्रोल नहीं कर सका इसके बाद वो दोनों सो जाते हैं अगली सुबा जब दोनों उरते हैं जिन वहाँ आ जाता है जो एक हैंडसम लड़का बन चुका होता है यानि अब वो चेंज हो चुका था जिन काफी खुश हो जाता है कि सू सब कुछ जाने के बाद भी उसके साथ है इसके बाद वो दोनों एक साथ टाइम स्पेंड करते थे और हमेशा साथ रहते वो दोनों एक हैपी लाइफ गुजार रहे थे अगले दिन सू जिन की नेक पर एक कैटू बनवाती है जिससे कि ये पहचान हो सके कि वो जिन ही है एक राध जिन को सू के साथ एक पार्टी पर जाना था लेकिन वो एक बुरी युरत बना हुआ था वो सोने की काफी कोशिश करता है लेकिन उसे नेम नहीं आती पार्टी में सब लोग अपने पार्टनर के साथ आए थे लेकिन सू बलकुल अकेली थी सब लोग सू के पार्टनर को देखना चाते थे और वो उसे पूछते हैं कि वो कहाँ पर है क्योंकि सब ने सू को अलग अलग इनसानों के साथ देख रखा था तब ही पार्टी में एक लड़का सू का उसी तरह हाथ पकड़ता है जिस तरह के जिन ने उसे कहा था कि वो पहचान ले कि वो जिन ही है उसे देखकर पार्टी में सब लोग हैरान हो जाते हैं खास तोरपर सू की बास अगले दिन वो एक लड़की बना होता है और वो सू को अपने मदर के साथ मिलवाने लेकर जाता है जिनकी मदर सू को थैंक्स कहती है कि वो उसकी बेटे के साथ है फिर सुबा को जिन खुछ से सवाल करता है कि क्या सू शादी के लिए एगरी हो जाएगी क्या मुझे उससे शादी के लिए पूछना चाहिए और कई डेस वो अपने वैडिंग रिंग बनवाने में ही स्पैन कर दे रहे है सू डॉक्टर से बात कर रही होती है वो अपनी कंडिशन और जिनके चेंज होने की सारी बात बता दी थी डॉक्टर सू को टेंशन और डिप्रेशन की मेडिसन रेकुमेंट करता है और अब जिने खुब्सूरत लड़का बना होता है सो उसे कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ गुजारा हुआ वक्त बहुत अच्छा लगता है और दिल ये कहता है कि ये वक्त कभी गुजरे ही ना और मेरी विश है कि तुम भी मेरी तरह एक नॉर्मल इंसान बन जाओ फिर वो सो से पूछता है कि क्या वो मुझे से शादी करेगी जिस पर वो कोई जवाब नहीं देती फिर वो उसे उसके घर पर ड्रॉप करने जा रहा होता है और रास्ते में भी वो सो से पूछता है कि क्या वो मुझे से शादी करेगी सो से गाड़े रोकने का कहती है सो से कहती है कि शादी कोई आम चीज़ नहीं है मैं अपने घर वालों को क्या पताऊंगी कि एक ऐसा लड़का है जो हर रोस चेंज हो जाता है उसकी बाते सुनकर जिनों से कहता है कि जब मैं तुम से दूर जाता हूँ तो मुझे से रहा नहीं जाता सो से कहती है कि तुम सिरफ अपने बारे में ही सोचते हो कि तुम्हें पता है कि तुम कौन हो तुमारी पहचान क्या है मिरर में आज तुम्हारा फेस कुछ है और कल कुछ और तुम्हें तु अपनी ही पहचान नहीं है और तुम्हें तु ये cert करने में भी काफी टाइम लग जाता है कि मैं आज कुन सा ड्रेस पहनूं कुन से जोते पहनूं और कुन से आईिस साइड का ग्लासीस लगांगी स्ट्रेस्ट पिल ले रही है और ज्यादा डोस होने की वजह से वह बिमार हो गई है वह सू के सैल फॉन पर डाक्टर के साथ होने वाली कनवर्सेशन को सुन लेता है और उसे इस बात का रिलाइज हो जाता है कि सू की यह हालत उसी की वजह से अगले दिन वह एक लड़की बन बन गई थी अपने वाइफ की आलत दे कर जिनके फादर वहां से गाइब हो जाते हैं ताकि उसकी वाइफ को यह परेशानी ना हो सके यह बाते सुनकर जिन भी यह डिसाइड करता है कि उसे भी ऐसा ही करना चाहिए वो दोनों शाम को मिलते हैं और कुछ वाग करने की बाद जिन उसे कहता है कि हमें ब्रेक अप कर लेना चाहिए कि कहते ही वो वहाँ से चला जाता है ब्रेक अप होने से पहले जिन ने सु को एक चियर बना कर दी थी और उस चियर को देखकर और जिन को याद कर की सु रोती रहती है दस महीने गुजर जाते हैं और अब सु बिलकुल फिर उसे ख्याल आता है कि अब तक वो लोगों के बारे में ही सोच रही थी कि लोग क्या कहेंगी लिए असल में वो खुद भी जिनके बगार नहीं रह रही थी और उसके साथ ही वो से ढूनने का डिसीयन लेती है जिन को दिखाया जाता है जो कि जिक रिपब्लिक में ऐस डि जो कि एक बहुत ही बड़ी फरनिचर मार्किट है और वो उसे रुक्वेस्ट करती है कि उसे अंदर आने दे अंदर जाते ही वो उस आदमी की अलग-अलब ड्रैसिस अलग-अलब जोते और वो ही फरनिचर जो जिन बनाता था वो देखती है वो कहती है कि मेरी कंपनी को नदनाक लाइफ है जो मैं जी रही हूँ और वो जिन को सोरी कहती है साथ में वो दोनों वाक पर चले जाते हैं वो उसे बताती है कि एक दिन उसने जिन को चेंज होते हुए देख लिया था जिसकी वज़े से वो काफी डल गई थी और उसने खुद को काफी समझानी की की लेकिन वो खुद को नहीं समझा से और वो कहती है कि मैं यह समझ गई हूं कि मैं तुम्हारे बगार नहीं रह से और अब सो खुद जिन से शादी के लिए पूछती है और जिनों से वही बनवाई हुई दिंग पहनाता है और यहां पर उन दोनों की लाइफ और फिलम की ह की लाइब पूछती है